हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि हमारी हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवेज़ के स्टॉक के बारे में। देखिए दोस्तों, आजकल जो है रेलवेज़ के स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी जो है हमें देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि रेलवेज़ के स्टॉक में इतनी ज़बरदस्त तेज़ी क्यों बनी हुई है और ये जो तेज़ी है ये आगे कैसी रह सकती है। क्या जो IRCTC है, रेलवे का अनदर स्टॉक है, क्या उसमें भी भयंकर तेज़ी आएगी, उसके बारे में भी हम डिटेल में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी। पहले हम बात कर लेते हैं RVNL शेयर के बारे में। रेल विकास निगम लिमिटेड, आज आप देख सकते हैं इस स्टॉक में ड्यूरिंग द मार्केट आप देख सकते हैं लास्ट में जबरदस्त अपर सर्किट देखने को मिला है। 10% की तेजी के साथ आज ये स्टॉक बंद हुए हैं। पिछले अगर आप इनकी 5 दिनों की परफॉर्मेंस देखेंगे तो 5 दिनों में तो फ्लैट 5% की तेजी है, बट आज के दिन जबरदस्त तेजी है। एक महीने में आप देख सकते हैं स्टॉक 62% के अप्रोक्स जो है ये स्टॉक भाग चुका है। वहीं एक साल की बात करें तो एक साल में 77% के रिटर्न्स ये दे चुका है। सिमिलरली आज आप देख सकते हैं नीचे आपको रेलवेज के ये यहाँ स्टॉक आरकॉन इंटरनेशनल जो है इसका भी आप देख सकते हैं तकरीबन 8.25% की जो है तेजी आज इसमें देखने को मिल रही है। वहीं एक और रेलवे का स्टॉक आप देख सकते हैं RailTel corporation of India limited, इसमें भी आज आप देख सकते हैं कि same chart pattern RVNL, IRCON और यहाँ रेलटेल का तीनों में आज जबरदस्त जो है तेजी हमें यहाँ देखने को मिल रही है। तो दोस्तों, क्या वो न्यूज़ है जिसके चलते जो है इन कंपनीज में इतनी शानदार तेजी आई है और क्या हमें अभी इन स्टॉक्स को बाय करना चाहिए, तो चलिए आप डिटेल में देखते हैं जी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें जो है 2 से 3 जो है न्यूज़ जो है हमें सामने देखने को मिल रही है। तो कौन सी वो न्यूज़ हैं, तो चलिए वन बाय वन मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले न्यूज़ है दोस्तों कि रेलवे जो है, रेलवे में जो सरकार जो है वो नए रिफॉर्म्स जो है वो करने जा रही है और इसके लिए जो गवर्नमेंट है उसने 39 लाख करोड़, उनतालीस लाख करोड़ रुपए खर्च करेगी। इसके लिए गवर्नमेंट आने वाले 30 साल के अंदर, आने वाले 30 सालों में गवर्नमेंट जो है रेलवे में उनतालीस लाख करोड़ रुपए खर्च करने जा रही है रेलवेज के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। रेलवे जो गवर्नमेंट जो है वो इतने पैसे खर्च करने जा रही है तीस सालों में। इसके अलावा दोस्तों रिपोर्ट्स के जरिए एक न्यूज़ और ये में देखने को मिल रही है कि रेलवे जो है वो इस साल जो सरकार है वो रेलवे बजट में तकरीबन 17 परसेंट जो है वो इजाफा कर सकती है। मीन्स हर साल की बजाय जो है इस बार बजट में रेलवे के लिए जो इनका बजट है रेलवे का उसमें 17 परसेंट तक इजाफा हो सकता है। और दोस्तों सबसे ज़बरदस्त ये तो दो न्यूज़ हो गई, एक और ज़बरदस्त न्यूज़ जो है वो ये सामने निकल कर आई है जो RVNL और आरकॉन इंटरनेशनल जितने आज रेलवेज के शेयर में ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिली है, तेजी देखने को मिली है, उनके लिए एक ज़बरदस्त न्यूज़ ये है कि ये जो सरकार जो है, जो इन्होंने ये उनतालीस लाख करोड़ रुपए का जो इन्होंने टारगेट सेट किया है अगले तीस सालों के लिए, उसमें से सरकार जो है अगले तीन से चार महीनों में जो ये कंपनीज हैं इनके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सरकार जो है इनको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो है वो इशू कर सकती है। ये दोस्तों ये रिपोर्ट्स के जरिए ये न्यूज़ है, तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ सामने निकल निकल कर आई है कि अगले तीन से चार महीनों में जो गवर्नमेंट है वो इनको इनके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, इनके नए नए जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट दे सकती है। और इसकी वजह से जो है आज जो है इतने ज़बरदस्त जो है आरकॉन इंटरनेशनल हो गया, RVNL हो गया, रेलटेल हो गया, इन सभी में इतनी ज़बरदस्त जो है हमें यहाँ पर तेजी देखने को मिली है। तो चलिए दोस्तों ये तो हो गया इन कंपनीज के बारे में। अब हम बात करते हैं जो one of the most impressive और अट्रैक्टिंग स्टॉक है, तो वो है IRCTC। देखिए दोस्तों IRCTC के बारे में भी क्या ऐसा तेजी, अब बहुत साथियों के ऐसे मैसेजेस हैं कि क्या IRCTC में भी इन स्टॉक्स की तरह तेजी बनेगी, अगर बनेगी तो कब बनेगी। देखिए दोस्तों ये जो कंपनी है RVNL हो गया, आरकॉन इंटरनेशनल हो गया, ये रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए ये कामकाज करती हैं। बट IRCTC जो है उनका बिजनेस सेगमेंट बिल्कुल अलग है। IRCTC जो है उनका जब रेलवेज जो है नई नई रेलवेज अगर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा और नई नई रेलवेज की जो ज़्यादा संख्या है वो बढ़ेगी, तो इनका जो बिजनेस है IRCTC का जो टूरिज्म का है, कैटरिंग का है, इंटर टिकटिंग का है, इंटरनेट टिकटिंग का है, तो वो जो है वो जब बढ़ेगा तब IRCTC को भी डायरेक्टली बेनिफिट होगा। तो इसीलिए IRCTC में आएगी तेजी जरूर, बट अभी उसके लिए थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये जो स्टॉक्स हैं जो इनमें आज इतनी शानदार तेजी आई है, इनमें जो तेजी है वो इनके न्यूज़ बेस्ड तेजी है, और इनके लिए क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड जो है ये कंपनीज काम करती है, तो इसीलिए इनको अगर पैसे मिलेंगे तो इनकी बुक वैल्यू स्ट्रॉन्ग होगी। बुक वैल्यू की वजह से इनके आने वाले क्वार्टर्स में आपको उसका पॉजिटिव इंपैक्ट जो है नंबर्स में देखने को मिलेगा, रिजल्ट्स में देखने को मिलेगा। बट IRCTC में जब ये कंपनीज अपने प्रोजेक्ट पूरे कर लेंगी, जब नई नई लाइंस बिछेंगी और नई नई जो है प्रोजेक्ट्स, जो नई नई इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होगा, जब वहां पर रेलवेज दौड़ेंगी, तब IRCTC को भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरफ से यहाँ बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट अपडेट्स आज आपको रेलवे स्टॉक्स के बारे में देनी थी। जो रेलवेज में तेजी है उसके लिए काफ़ी साथियों के मैसेजेस थे कि रेलवेज में इतनी तेजी स्टॉक्स में क्यों बनी हुई है, तो ये मैंने आपको यहाँ इनके बारे में अपडेट दी। अगर आपको अपडेट अच्छी और हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना चैनल को, लाइक करना वीडियो को। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।